तो फाइनली यहां का ट्रेक कंप्लीट हो गया है दबल देकर रूट ब्रीज और रैन्व वाटरफॉल था अब मैं यहां से निकल लहां हूं यहां से सीधे मापसाई कैब्स एक यहां से चेरापुंजी में है उसको विजिट करूंगा फिर वहां से डॉकी के तरफ चला तो अगर मैं एक सला देना चाहूंगा कि अगर आप यहां पे आते हैं अगर आप आस बैग घर है तो आप उपर में हो में से लिए ताकि आप नीचे सी पर एक हलका सा बैक कैरी करके लिए मैंने यह गलती किया और मैंने जो हो में से लिए फूला नीचे डवल देकर कर दाओ हमिर यह था कर दाओ हो तो जो हमिए पूलिच कर दाओ है एक अजिए ठाओ के लिए और गया हूंगे दूर। ट्रैक चेरापुंजी के पास इसी ताहराना नामा के छोटे से गाउं से शुरू होता है पहले आपको सिलोंग से चेरापुंजी आना है और फिर चेरापुंजी से और आगे तैराना करके गाउं है वहाँ पे आना है और चेरापुंजी से तैराना की दूरी कड़ी बाड़ा किलोमीटर की है यहां पर आने के लिए सबसे अच्छा जो साधन है वो है आप कैप बूक कर लीजे या फिर आप बाइक या स्कूटी रेंट पर ले सकते हैं या बेलकम बैगर्ज फारली मैं पहुंच चुका हूं तैराना विलेज जहां पर डबल डेकर रूट विलेज का ट्रेक है सिलॉंग से मैं सिद्धा तैराना विलेज ही आया हूं मैं चेरा पुंजी में भी इस्टे नहीं किया और रास्ते मैंने सिर्फ एक वाटरफॉल था एलिफेंट फॉल्स वह देखा हूं और यहां नेके बाद मैं स्कूर्टी साया हूं तो स्कूर्टी को मैंने बाहरी पार्किंग पे लगा दिया है और उसका रात बार का किराया उन्हें मेरे 60 रुपे लिया है तो बाहर लगाने के बाद मैं नीचे उतर रहा हूँ जहां पर वो ट्रैक का रास्ता है और नीचे ही एक होमेस्टे है सेरीन होमेस्टे जहां पर मैं अभी रुकूंगा अब यहां से 2000 एस्टेप और है सिंगल देकर के लिए और डबल डेकर के लिए 3000 तैराना से जो आप ट्रैक स्टार्ट करेंगे तो कड़ी 3500 सीडी उतरने के बाद आप नौंगरी घाट पहुंचेंगे और यहीं पर डबल देकर रूट ब्रीज है रहने के लिहाँ से डबल डेकर रूट ब्रीज के पास काफी सारे होम इस्टे हैं आप जब तैराना विलेज पहुंचेंगे तो वहां भी आपको बहुत सारे होम इस्टे मिल जाएगा भी आपको पहुंचेंगे लेकर वहां है वो वाओ वाओ 16 वे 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 गिलास उच सबूंदू एक बीज बीज मेन क्रॉस किया है अब सिर से साथ दूसरा बीज आ गया है जय का आई ट्रॉम इसमें डरनने वाली बात नहीं है कर अज़क।T कर दो éta के अज़की विअगा कर दो जा है मैं प्रॉण प्रॉण हो ज़ति से घूजारा का दो इचे प्रॉई्च शेयिगी कम प्रॉण मुझेगा जो नहीं है 500 और उपर सेरीन का तेंक यू अभी थोड़ा आसान लग रहा है क्योंकि मैंने अपना बैक पैक होम इस्टे में रख दिया है अभी नीचे सूपर आने के करम में एक होम इस्टे मिला है जिसका आज नाइट का चार्ज थीन सोर पर बैसिक फैसलेटी है एक रूम है और साइड में वास्रूम है तो ठीक है चाल जागा नो प्रोलम आज डबल डेकर का ट्रेक करने के बाद कल अगर टाइम में लाउब करेगा तो रैंवो वाटरफॉल की तरफ जाएंगे सब्सक्ते बर्काइम यह अवाद है निया प्रेंगों वाटरपाल कर दो यह इंटेर करने का चार्ज पर तासर पर है और मेरे पास गोपर है तो इसका हंडेर रूपीजिए इत मेंस तोटल देडर रपै करना है है यहां पर कि अगया है तो फानी डबल दे का ब्रीज प्राग यहां यही वह डबल दे का ब्रीज है जिसके लिए मैं नीचे से ट्रैक करके ऊपर तकाया हूँ मैं दिखाता हूँ इस डबल दे का ब्रीज दिखता कैसा है यह पेर के जो रूठ होते है उससे मिल के जोड के बना हुआ है कि जिखता है कि सब्सक्राग के ब्राट प्राट प्राट है झाल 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 तो आज ये करीब सिलॉंग से यहां आने में मुझे दो घंटे लग जाते हैं और उसके बाद ये स्टेप जो ट्रैक्ट है उसमें भी एक से देर घंटा लग दिया और हाँ यहां पे जब आते हैं तो पहले आपको एक सिंगल ब्रीज मिलेगा जो कि लोहा का है वहां पे फोर डड़ भी आपको लगेगा और फिर एक और ब्रीज मिलेगा वह अच्छा ब् करते हैं तो आपको इंट्री फीस पचास उर्पर देने हैं पचास उर्क एंट्री फिशा और सो रॉपर गोप्रो के है तो मेरे पास पोपर था तो इसका इसे यहां पर मुझे करने पड़े हैं तुप यह ज़ी मुझे कुछ यूख है इस आव है बादे गया का है लुझ अव्यावन अजिए नचॉटी ढखनी लुट जो जग लगाई भाईट लुट को जाने लुट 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 झाल झाल झाल